हॉलिवूड सिल्वर स्क्रीन प्रेजेंटिंग पैरडाइज रोड ये कहानी एक सची घटना पर आधारित है इसके टाइम लाइन वर्ल्ड वार टू के समय की है मूवी की स्टार्टिंग में सिंगापूर के होटल के अंदर एक बड़े से हॉल में कुछ फौजियों को उनके पार्टनर्स के साथ डान्स करते वे दिखाया चाता है सबी लोग बहुत खुश दिखाये दीते हैं इन फौजियों के लिए ये आराम का समय है क्योंकि इससे पहले तो वो जापान के साथ युद्ध रड़ रहे थे इस पार्टी में एक लड़की होती है जिसका नाम सूजन है और ये एक उस्ट्रेलियन नर्स है जो एक फौजी के साथ डान्स कर रही है जिसे वो इसी पार्टी में मिली है तभी एक और औरत को दिखाया जाता है जिसका नाम रोजमेरी है जो अपने फौजी हस्बेंट के स साथ डान्स कर रही है इन दोनों को आपस में बहुत प्यार होता है यहीं पर कुछ American officer आपस में discuss कर रही थे जापान कभी भी अमेरिका को जंग में नहीं हरा सकता तब अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा धमाका होता है जिससे सभी लोग डर जाते हैं फिर एक फौजी अंदर आकर अनाउंस करता है कि जापान किसी ना बॉर्डर क्रॉस करके अंदर आ चुकी है और वो यहाँ पर कभी भी हमला कर सकते हैं इसलिए वो होटल में मौजूद सभी म इस शिप स्टार्ट होती है यहाँ पर सुजन के साथ कुछ ऑस्ट्रेलियन नर्स भी हैं जो अपने सभी पेसिंजर्स का ध्यान रखती हैं और उनकी जरूरुतों का पूरा खयाल करती हैं यहाँ सभी ओर्तों को लाइफ जेकेट दी जाती है इन लाइफ जेकेट को उनको युद्ध जोन से बाहर जाने तक पहनना होगा इनकी रात बहुत ही बढ़िया निकलती है लेकिन अगले सुभा जैपनीज एर फोर्स इस शिप को घेड़ लेती है और इस पर अटैक कर देती है पूरे शिप पर हडबड़ी मत जाती है अटैक के कारण बहुत सारे बच्चे और औरते मारी जाती है उनमें से कुछ महीलाए शिप से कूट कर लाइफ जैकेट के सहारे किनारे तक जाने की कोशिश करती है लेकिन कुछ महीलाए जिनके पास लाइफ जैकेट नहीं होता वो भी पानी में कूट जाती है जिसके बाद हम रोज मेरी को देखते हैं जो अप जापनिस आइलन्र सुमात्रा पर पहुँच जाती हैं। यहां वो खीचड वाले जंगल को पार करते हुए ऊपस में बाते करते हैं। आराम करने के बाद तीनों आगे बढ़ती हुए एक रास्ते पर पहुंच जाती है जहां पर उनको जैपनिस सैनिको का ग्रूप साइकल से उनकी तरफ आतावा दिखाई देता है फिर उनके सामने एक गाड़ी रुखती है जिसमें से एक आदमी निकलता है जिसका नाम करनल ट हत्म हो गई है वो कहती है कि तुमने शिप पर अटैक करके जनेवा समझोते को तोड़ा है लेकिन करनल टनाका कहता है कि जापान ने कभी भी इस समझोते पर दस्थिकत नहीं किये फिर करनल इन तीनों को एक गाउं मिला कर डॉप कर दीता है यहां पर एक जापानी सैनिक ब वो अभी यहां पर मौजूद हैं फिर सुजैन अपनी फ्रेंट से मिलती है और सभी औरतों को जिंदा देखकर काफी खुश हो जाती है फिर इन सभी को एक प्रिजन कैप में ले जाया जाता है इस कैप में बहुत सारे देशों के लोग कैप थे जो की अलग-अलग कास्ट क और ये देश वो थे जो World War 2 में जापान के खिलाफ खड़े थी अगली सुभा इन सभी को उठाया जाता है उन्हें एक जगा एखटा होने का ऑर्डर दिया जाता है अब इनके साथ जानवरो जैसा सलूक होने वाला है इन्हें एक जगा एखटा करके करनल अनाउंस करता है क अब से तुम सभी जापान की गवर्मिन्ट के कैदी हो और अब तुमको यहाँ पर हमारे रूल्स को फॉलो करना होगा फिर एक औरत कुछ बोलने लगती है तब ही सारजेट उसको थपड मारके चुप करा दिता है फिर जापान के फ्लैक को लगा कर उनका राश्टगीत बजा कर खाना पड़ता है इस कैंप में अलग अलग देशों की लगबग 400 से भी जादा महिलाएं हैं ये औरते खाते हुए बात करती हैं कि चाहे कितने भी बुरे हालात क्यों ना हो जाए हम सभी को एक साथ मिलकर उनका सामना करना होगा यहाँ पर एक जोईश लेडी भी होती है जिसका नाम वर्स्टैक है वो एक डॉक्टर है ब्रेकफास्ट करने के बाद जापानी सैनिक इन सभी महिलाओं से पूरे दिन बहुत ज़दा काम करवाते हैं और इनको खेतिवारी करने के लिए ले जाते हैं इनको जरा सभी आराम करने की आजादी नहीं थी जिसके बाद जील से पानी लाना होता था जिसको जापानी सैनिक नहाने के लिए इस्तमाल क्या करते थे ये सैनिक महिलाओं के सामने इतनी बेशर्मी दिखाते थे कि वो उनके सामने ही नंगे हो जाते थे जिससे इन महिलाओं को बहुते बुरा फीर होता था यहाँ पर एक और रोजमेर की बीमारी फैल जाती हैं जिससे यहां पर बहुत सारी औरते मारी जाती हैं कुछ औरते रिश्वत के तौर पर अपने गहने जापानी सैनिकों को देखकर उनसे दवाई ले लेती हैं इन सभी के साथ मिसिस रॉबर्ट नाम की एक भूरी औरत भी है जो इस कैम्प में बहुत स चुपे बाहर जाती है और अपने साथ दवाई ले भी आती है लेकिन जब वो वापस आती है तो कैम्प के गार्ट्स अलर्ट हो जाते हैं पर विंक अपने कैम में पहुंच जाती है और मिसिस रॉबर्ट को दवाई दे देती है जिससे उनकी हालत में सुधार हो जाता है ल उसके पास एक और महिला आती है जिसका नाम देजी होता है। उसे भी म्यूजिक का बहुत शौक है। दोनों को म्यूजिक पसंद था। इसलिए दोनों की आपस में बहुत बनती है। फिर दोनों डिसिजन लेती हैं। कि हम एक म्यूजिकल बैंड ग्रूप बनाएंगे और य जिन्दा जला देंगे लेकिन फिर भी बहुत सी महिलाएं उनके साथ जुड़ जाती है जिसके बाद हम एक बार फिर से मिसिस रॉबर्ट को देखते हैं जो निचली कास्ट वाली औरतों को भला बुरा कह रही थी तब उसकी बेटी उसको समझाते वे बताती है कि विंग ये दवाई लाने का रिस्क लिया और पकड़े जाने पर उसको जिन्दा जला दिया गया ये सब सुनकर मिसिस रॉबर्ट बहुत ही उदास होती है और विंग का शुक्रिया अदा करती है अब एडरेन ने जो म्यूजिक ग्रुप बनाया था वो अपने रिहर्सल स्टार्ट कर देता है लेकिन तबी वहाँ पर जैपनिस सैनिक आ जाते हैं जो उनको ऐसा करने से रोकते हैं लेकिन ये महिलाएं यहां पर हार नहीं मानती और उन सैनिकों से चुपते हुए छोटे छोटे ग्रुप में अपना म्यूजिक बनाने लगते हैं कुछ दिनों के तयारी के ब पर एक बंगले पर ले जाये जाता है जहां पर जैपनिस आर्मी के ओफिशल्स होते हैं यहां पर इनके सामने एक ओफिसर प्रपोजल देता है और कहता है कि तुमारे पास अच्छी जिन्दगी जीने का एक मौका है लेकिन तुम्हें जैपनिस ओफिसर के मिस्ट्रेस बन क कुछ महिल आये तो इस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेती हैं लेकिन कुछ मना कर दीती हैं क्योंकि उन्होंने किसी और को प्रामिस किया था अब इसी तरह समय बीट रहा था और वर्ल्ड वार टू अभी तक चल रही थी इस समय में कैम्प के अंदर बहुत सारी औरते मार ही हैं लेकिन हमारे काम जरूर आएगा सूजन को ये सब गलत लगता है लेकिन तभी हमको ये बता चलता है कि वर्स्टेक सोने की चीजों के बदले सैनिकों से दवाई लाया करती थी वो सूजन से भी कहती है कि तुम को भी सब सीखना चाहिए ताकि तुम भी लोगों की हर कर सको उसी रात जब एडरिन अपने कैम से बाहर जाती है तो एक सैनिक उसको पकड़ कर असौल करने की कोशिश करता है लेकिन एडरिन ने सेल्फ डिफेंस पर धक्का देकर उस सैनिक को कीचर्ड में फेक दिया जिससे उसको काफी गुस्सा आ जाता है तब ही कुछ सैनिक आक उसका ओर्डर माने से मना कर दिया इसलिए मैंने उसको टच किया अब तनाका एडरिन के साथ बत्तमीजी करते हुए उसको बुरी तरह से लाते मारता है और कहता है कि तुमने हमारी सोलजर की दिस्रिस्पेक्ट की है जिसके बाद कुछ औरते सीनियर ओफिसर के पास जाकर क तनाका के शिकायत करती हैं और एडरिन की जानकी भीक मांगते हों कहती हैं कि इसमें उसकी कोई गलती नहीं है सारी गलती करने तनाका की है लेकिन सीनियर ओफिसर उसकी मदद करने से मना कर देता है तभी औरते कहती हैं कि हमने तुमको एक रहम दिल इनसान समझा था लेकिन तुम भी तनाका की तरही बे शरम हो ये बात सुनकर वो एडरिन को छोड़ देता है अब उसी रात कैम्प में म्यूजिक ग्रुप का पहला शो होता है लेकिन उनकी आवाज सुनकर सैनिक यहां पर आ जाते हैं जो उनको गाने से रोकने की कोशिश करते हैं पर जब सैनिक उनक सबसे पाउफुल है इसलिए ऑस्ट्रेलिया भी उनके साथ हाथ मिलाने के लिए राजी हो गया है तब भीड में से सुजैन धीरे-धीरे कुछ कहती है जिसे कंडल तनाका सुन लेता है वो सुजैन को बोलता है कि मेरे सामने आकर इसको फिर से दोहराओ लेकिन वो ऐसा करने से माना कर देती है इसलिए सजा के तौर पर उसको एक मैदान में जनजीरों से बान दिया जाता है और चारों तरफ नूकिली लखडिया लगा दी जाती है अगर सुजैन जरा सा भी हिलती है तो वो लखडिया उसके शरीर के आर पार हो जाएंगी उसे यहां पर कड़ी धू में कई घंटों तक रखा जाता है और पानी भी नहीं दिया जाता चौबिस घंटे के बाद करनल वापस आता है सुजैन अपनी जगा से टस से मस भी नहीं हुई थी जिसकी हिमत को देखकर वो उसको छोड़ देता है फिर रात को म्यूजिक शू होता है जिससे इंप्रेस हो कर सैनिक उनको गिफ्ट के तौर पर दो साबून के टिक्या देते हैं इनको यहां रहते हुए अब दो साल बीच चुके हैं और अब इनको किसी दूसरी जगा पर शिफ्ट कर रहे हैं जहां पर ज्यादा सुविधायन नहीं होंगी जब उन्हें यहां से ले जाया जाता है तो उनकी नजर उन लड़कियों पर पढ़ती है जो ओफिसर के मिस्टरस बनने के लिए राजी हुई थी। तबी रोजमेरी अपने हस्बेंट को देखती है जिसे जापानी सोलजर गाड़ी से ला रहे थे। वो देखकर समझ जाती है कि सोलजर उसके पती को मारने वाले हैं जिसके बाद इनको दूसरी जगापर शिफ्ट कर दिया जाता है इस जगापर रहने और खाने की कोई भी विवस्था नहीं थी इसलिए इन्हें सापों को पकड़कर खाना पड़ता है अच्छा खाना ना मिलने की वजह से बहुत सारी औरते बीमार हो जाती हैं और मारी जाती हैं जिन में मिसिस रॉबर्ट की भी जान चली जाती है उधर रोज मेरी ने अपने हस्बेंट की याद में खाना छोड़ दिया जिसकी वजह से कुछी दिनों में उसकी भी मौत हो जाती है मरी हुई सारी महिलाओं को वही पर दफना दिया जाता है जिसके बाद 24 अगस्त 1945 को आर्मी चीफ वहाँ पर आता है और कहता है कि जंग खत्म हो चुकी है वो इन महिलाओं के साथ हुए बुरे विवार के लिए उनसे माफी भी मांगता है जिसके बाद इन सभी और्दों को आजात कर दिया जाता है जिससे ये सभी बहुत खुश होती है और एक दूसरी को गले लगाती है इन महिलाओं के जजबे को सलाम करना चाहिए क्योंकि ऐसी मुश्किल की घड़ी में ये सभी एक दूसरे के लिए धाल बनकर खड़ी रही जिसके बाद इन सभी को सिंगापुर भेज दिया जाता है जहां से ये सभी अपने अपने घर चली जाती है ये मूवी तो यहाँ पर खत्म हो जाती है लेकिन मैं ये सवाल आप से जरूर पूछना चाहूंगा कि क्या इनसान को किसी दूसरे इनसान के साथ इस तरह से व्यवार करना चाहिए कहां गई हमारी मानवता या फिर हमने मानवता की हदों को पार कर दिया है बढ़ते modernization और development में हम इनसानियत को भूल चुके हैं इनसानियत का तो मतलब ही है प्रेम से रहना वेल आपकी इस पर क्या राय है आप हमको कमेंट करके जरूर बताए क्योंकि फिलाल तो आज की वीडियो में बस इतना ही लेकिन हम फिर से जरूर मिलेंगे और वो भी एक और नई interesting कहानी के साथ पर तब तक के लिए धन्यवाद